चाय अन्वाज़ कंपर सब्सक्रूर जैसरी सितना में अलग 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 ग्रह अलग अलग भाऊ में होंगे तो आपने कैसे फिल देंगैं इस Baar शुक्र महाराज के नवम भाव में स्थित्वामि नवम क्या होता यह वाला भाव नवम पूस्पाने क्यों怎麼 how इसे हो नवम भाव यह करना चाहिए योटीब चैनल भी स अस्त्रोची की प्लै-लिस्ट astrology relation हिंदी में आपको जाना है वहां जाकर कि आपको कतार बद तरीके से वीडियो मिल जाएंगे शुरू से लेकर कि जितने वीडियो अपडेट हैं अपडेट होते रहते हैं वहां पर रोज लेकिन आज की स्थिति में भी जितने अपडेट होते हैं ही आप यदि वीडियो को देख लेते हैं तो आप एक बैसिक एस्ट्रोजल जिरूर से बन जाएंगे तो यहां पर हम क्या बात करें हैं हम बात करें हैं कि नवा भाव कैसे हुआ तो पहला भाव यह होता है एक दो तीन चार पांट चली साब ताट नौ दस गयारा बारा भाव होते हैं ठीक है तो शुरू कर दिया बताना शुरू कर दिया ऐसे नहीं होना चाहिए एक्चुली शुक्र महाराज के साथ कोई न कोई नंबर लिखा होगा है अकेले तो नहीं होंगे शुक्र देवता कुछ नंबर लिखा होगा उसके साथ या यह कह सकते हैं कि अलग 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 लगने की कु तो वो अपनी महादशा में कैसे फल देंगे या अलग-अलग numbers के साथ बैठेंगे तो कैसे फल देंगे इसमें आपको और ज्यादा clarity होगी तो हम यहाँ पर numbers के साथ बात करेंगे बहुत ज्यादा अच्छे और clear results के लिए एक बात आप जानिए कि नवा इस्थान होता क्या है तो नवा इस्थान 9th house जो होता है उसे हम भागय का इस्थान कहते हैं उसे हम पिता का इस्थान भी कहते हैं destiny a pinky a fears a दियात्मकशंधा जाता है धर्मकर जाता है सबसे महत्पूह बागय इसलिए मैने जाता और सबसे शुबस्थान लगन के बाद में इस इस्थान के बाद मिस सबसे ज्यादा शुबस्थान नविस्थान को कहते हैं उसका वज़े कि भाग यह आप जो हैं आपका सबसे महत्पुन भाग्य होता है कर्म अधिके बहुत सारे लुगों को आप देखेंगे कि जो बहुत कर्म करते हैं बहुत महनत करते हैं लेकिन उतना उन्हें नहीं मिलता है जितना कोई दुसरा व्यक्ति थोड़ी से मैनत में ज्यादा पा जाता है तो यह जो है न यह भाग्य है तो भाग्य का इस्थान पर शुक्र महाराज बैठेंगे अच्छा एक और बात समझें कि शुक्र महाराज की सात्वी द्रश्टी होती है तो सात्वी द्रश्टी का मतलब क्या है जहां पर शुक्र देव बैठेंगे वहां के तो फल देंगे लेकिन वहां से सात्वे भाव की भी फल देंगे तो यहां से सात्वे भाव गिनेंगे तो क्या होगा एक दो तीन चैर पांच छे और सात तो यहां के फल भी शुक्र महाराज देंगे, क्योंकि यहां पर भी शुक्रदेव देखेंगे, तो हम यह कहींगे कि शुक्रदेवता की प्रभव तरती स्थान पर होगा, तरती स्थान को हम पराखरों का इस्थान का इस्थान का इस्थान का इस्थान का इस्थान का इस्था नंबर के साथ, एक नंबर के साथ 9000 बैटेंगे, तो क्या फल देगे? यहाँ पर एक नंबर हुआ, तो यहाँ क्या होगा? 2, 3, 4, 5, 6, 7. देखे, एक नंबर मंगल देव का नंबर होता है, मेश राशी होती है, शुक्र देव यहाँ पर हमें यह देखना पड़ेगा कि दो नंबर और साथ नंबर कहा लिखा हुआ है, क्यों देखना पड़ेगा? उसकी वज़ा यह है कि दो नंबर का मतलब होता है विशव राशी, वशिव राशी के स्वामी भी शुक्र हो जाते हैं, और साथ नंबर का मतलब होता है तुरा राशी, तुरा राशी के स्वामी भी शुक्र हो जाते हैं, तो दो नंबर और साथ नंबर जहां लिखा रहेगा, उस पर्टिकुलर हाउस के मालिक, इसे हाउस का जाता है, यह खा भाना जो आपको दीख रहे नहीं मैं हाउस का जाता है तो इस पर्टिक्लर हउस का मालीक शुकर देवता को मिल जाएगा तो यहांस भालु के स्वामी शुकर हो अइस भाली और शुकर bloody duas तो अभी क्या होगा तो देखिए यहां पर शुक्र देवता अपने बहुत अच्छे रिजल्स नहीं दिखा पाएंगे क्यों कि वैसे ही शतुर राशी में शुक्र देव बैठे हुआ है भागिस्तान पर और तरतिय भाव के स्वामी की महादशा चल रही है तो तरतिय भाव क नहीं कर पाएं मतलब की फिजूर का मतलब ही तो यह होता है ना कि हमें जो काम करना है वो सीधे से ना हो और बहुत परिशानियों के बाद हो तो जब वैक्ती का काम बहुत परिशानियों के बाद होता है तो वो डिप्रेस्ट होता है तो कहीं न कहीं डिप्रेशन की इस्ति प्रोंटर तो कर्मसितां के मारिप यूर। पी तरिके करम करें। या पिटा का करम करें। पिता की कुछ संहा ले। तो बहुत अच्छा होगा। अधो paragraph स्थार्च, शूरूर इंसा नहीं कर सकता है। नौक रही करना रहेगी और साथ हल्थ इशूज या मैंटल इशूज चिंता तराव के स्थितिया बनेंगी पढ़ा ही लिखाय में उतना मन नहीं रहेगा तो बहुत अच्छी स्थिति तो ये एक नमर के साथ नहीं है एक के बाद में दो नमबर दो नमर के साथ दो तीन चार पांक छे साथ अभी क्या हुआ बहुत शांदार फ़ल मिलने वाले बहुत शांदार फ़ल क्यों मिलने वाले दो नमबर का मतलब होता है व्रिशव राशी व्रिशव राशी के स्वामी खुश शुक्र हो जाते तो खुद शुक्र अपने ही भाव की स्वामी और यहां पर ग्राव भाव पर लिखा हुआ है तुला चाहिसोगी इस वह चमकरly बहुता बुदने के बहुत एक सुक्सुरिधाओं को रिप्रेजन करते हैं माता लक्षीमी के खुद शुक्र महाराज पती हैं तो शुक्र देम की महादशा चलेगी इंसान धन धन संपन होगा धन की कोई कमी नहीं होगी मैं आपको बता दूँँ नौकरी करे बिजनस करे प्रोफेशिनल हो बहु करें परिवार के लिए नंसान भागेशाली हो जाएगा या इंसान के ना रह सीनके मानेगे वारी का भाव भाकिस्थान पर आए वारो सुननेंगे मानेगे तो उसकी चलिएगी मतलब रेटरशिप क्वालिटी पे जनरेट हो जाएगी तो दो नमबर के साथ शुक्र महाराज ऐसे फ़ल देंगे जिसको कहते हैं गोल्टन प्रियेड ऐसा लगे नहीं इसान को गोल्टन प्रियेड आ लिए बहुत शांग नायलत इंसान बहुत करेगा लेकिन उसका प्रतिछफ़ भी उसका रिजबल बहुत अच्छा तो पाएगा तीन नमबर के साथ तीन नमबर के साथ क्या होगा ए दो है लेकिन अच्छी लेकिन एक्चिली लगन पर साथ नमबर लिखा हुआ है और साथ नमबर का मतलब होता है तुला राशी तुला राशी के स्वामी शुक्र होते हैं और वो भागिस्थान पर गया है मतलब लगनेश होकर के शुक्र का भागिस्थान पर जाकर के बैठना अपने आप में भाती को बहुत ज़ादा मजबूत करता है और साथ हम अश्टमेश को देखेंगे तो यह नेगेटिव नहीं होगा तो कि यह एक नियम है कि जब लगनेश होता है तो लगनेश कभी भी अश्टमेश का दूश नहीं लगाता है तो यहाँ पर शुक्रि महाराज अगेन मैं यही बात करूँगा कि गोल्डन पिरियट जैसे रिजल्ट देने वाले है अपनी महादशा में हाँ इंसान ज्यादा सौम में हो जाए या इंसान ज्यादा एमोशनल हो जाए दूसरों को देख करके उसे बहुत ज़्यादा परुपकार की भावना आए ऐसे स्थित्या हो जाती लेकिन इसे मैं नेगेटिव नहीं कहूंगा इसे किसी को देख करके कोई परिशान है तो इंसान का उसे देख करके दिल रोने रोने में आ आ गया अब ठीक है ना यह अच्छी बात है हम इंसानों में यही तो एक चीज मिले है जो जानवरों में नहीं है तो मैरा कहना यहाँ पर यह बनता है कि शुक्र महाराज जो है वो गोल्डन पिरेट देते हैं और चाहे बढ़ा ही लिखा ही नौकरी वेबसाइट प्रोफिशन सारे द्रश्टिकों से शुक्र महाराज जिंदगी में बहुत आगे बढ़ाते हैं तो यह शुक्र महाराज गोल्डन पिरेट लेकर के आएंगे और बहुत अच्छा अपना निसल देंगे और लगनेश की मालश जो रही है और लगनेश भा की स्थान पर बैटे हुआ हैं और मित्र राशी में बैटे हैं कून हो जाते हैं बुध्र जो निसले बहुत चोईast यहां पर खराब रिजर्ट मिलेंगे लेकिन वीशेश परिस्थितिती में इतने यहां पर दो नंबर जो है विभा के स्थान पर पती हो चुका है तो इंसान को शुक्र की दशा तब चल रही है जब उसका विवहा हो चुका है या होने वाला है या बीच शुक्र की महा दशा में विवहा हो रहा है तो इंसान जो है वो अपने लाइफ में golden period महसुस करने वाला golden period विवा के पशाथा मेरी शर्थ को ध्यान रखे कुंडली मिलान के ये बिना विवा नहीं करना है कुंडली मिलान करके ही विवा करना है मेरी शर्थ को ज़रोड ध्यान रखेगा otherwise व्यक्ति जो है वह बहुत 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 आगे बड़ेगा तो गोल्डन पीरिड उसे महसूस होने वाला अपने भागे में लेकिंग विभा की बात नहीं करते हैं मान के चलें कि इंसान जो है वो तीस साल का है है और आप शुक्री की मादशा उसे जा चुकी है तो उसके अलावा क्या रिजल्ट मिलेंगे तो खराब रिजल्ट मिलेंगे बहुत अच्छी रिजल्ट नहीं मिलेंगे यहां पर शुक्र महाराच भटकाओ की इस्तिती पैदा कर सकते हैं फिजों का भगाएंगे दोडाएंगे क्यों क्योंकि व्रशिक लगन की कुल्डी है प्रशिक लगनी कुल्डी में शुक्र महाराच मारेक रहा होते हैं कि द्वादशेश हैं तो द्वादशेश का भागिस्थान पर आखके बैठना पहले नंबर पर तो भगाएगा दोडाएगा मेहनत जादा करवाएगा खर्चे जादा करवाएगा परिश्रम जादा देग यदि व्यक्ति विजनस कर रहा है तो विजनस उसका लॉस करवा देगा लेकिन हाँ यदि व्यक्ति विदेश में अपना भाग्या आजमाए मतलब पढ़ाई लिखाई में या फिर नौकरी में तो इंसान बहुत ज्यादा आगे बढ़ सकता है तो मैं ऐसे इस्तिते में यह कानूने ताई करके रखा है इस्पेशली 21 साल के उपर ही विवाह करना चाहिए चाहे लड़की हो चाहे लड़का मेरा मानना यह है तो विवाह कर लो समय पर जल्दी से और कुण्डी इग्लान करके विवाह करो तो कोई चिंदा की बात ही नहीं है बहुत अच्छी स्थिती है और इदी विवाह नहीं होता है तो फिर विदेश में जाकर कि आपने जन्विस्तान से दूर जाकर करके अपने भागे को आजमाई यह परेशान ही रहने वाले हैं यह बात में आपको ब्लकुर कह देता हूं चाहर के बाद में पांच नुमबर पांच छे साथ आठ आठ लोग अभी बहुत खराब दिजर्ट विनेंगे क्यों क्योंकि देखो नौन पर लगन पर है इसका मतलब भूता धनुराशी धनुराशी के स्वामी गुरू होते हैं गुरू की कुल्डीवे शुक्र मारक हो जाते हैं क्योंकि चटवे भाव के स्वामी गुरू बागिस्थ यहां पर बैड़ दरें हैं भागयस्थान पर तो इसका मतलब यह है कि इंसां के भागय में शक्तरु ज़्यादा हो करदे की स्थिप पैदा हो खरचे की स्थिप ज़्यादा पैदा हो और हैल्फ टिशू जो हिन हो more ज़्यादा पैदा हो ऐसा व olarक्ति बिजिनस करेगा तो लोस ही जाएगा लेकिन नौकरी करेगा तो हम ये भी देखेंगे के लाब भाव का मालिक भी भागे भाव में बैठा है तो नौकरी से जरूर से लाब उसे मिलता रहेगा लेकिन बहुत खुश व्यक्ति नहीं रह पाएगा पड़ा लिखेंगे मन नहीं रहेगा और हैल्थ इ अभी क्या होगा और बहुत लोग यहां पर दूगा खा जाते हैं देखो चेह नंबर का मतलब होता है कन्या राशी कन्या राशी में शुक्र महाराज नीच राशी इस्तित हो जाते हैं लेकिन शुक्रदेव पंचम भाव के स्वामी है तो अती योकारत ग्रह हुए और दश शुक्र महाराज सामाने तरह तो अपने खराब ही फ़ल देंगे चाहे पढ़ाई लिखाई नौकरी वेबसाइट के द्रश्टिकूर से लेकिन एक अच्छी बात यह जरूर यहां पर देखने को मिलेगी कि विवाह होगा और पश्या संतान होगी तो पहली संतान के बाद मे संतान के बैठा होगी तो तो खराब रहेगा लेकिन संतान पहली संतान के बाद में विक्तिकल तो थोड़ा बहुत फाइदा देखने को मिलेगा तो ईसे लोगों को मैं कहाता हूँ वो लोक सोचतें कि कि हम बच्चे पैदा ना करें हमारे केरियर में दिक्कtin आएगी तो मैं कहाता हो नहीं बच्चा पैदा कीजी अपर भागय में प्रदी होगी तो कि देखो हम जो भी खा रहे हैं, पी रहे हैं, गूम रहे हैं, ये हमारे ही भागे से नहीं है, ये हमारे घर परिवार वालों के भागे से है, मैं अपने ही हिस्से की रोटी नहीं खा रहा हूँ, मैंने कुछ खाया तो हो सकता है मेरे बच्चों के हिस्से की रोटी हो, तो क बहुत अच्छे फ़ल देने वाले है शुख्र महाराज देखो शुकृदीव साथ नमबर शुकृदीव का नमबर होता है साथ मुझ्ट खुद के नमबर पर शुक्र महाराज आकर के बढ़ेज़ भाग्यी इसथान पर अरके बढ़े ऐ एक और बात है कि दो मकान, भूमी, गाड़ी, वहान, बहुत एक सुक्सुन थाओं कि कोई कमेने वी उल्टा बढ़ती जाएगी, भागे बहुत ज़्यादा सूध होगा, बहुत भागे साथ देने वाला है, और इंसान महनत करेगा, लेकिन अपनी महनत से बहुत कुछ पाएगा, बहुत कुछ अर साथ, साथ के बाद में अब आठ नमबर, आठ, साथ, छे, पाँच, चार, दी, दो, एक, बारा, बारा का मतलब होता है, मीन राशी, मीन राशी के स्वामी गुरू होते हैं, मैंने पहले ही कहाता है, गुरू की कुंड़ी में शुक्र महारार अच्छे फ़र नहीं देते हैं और फिर उपर से आठ नमबर निवरिशी के राशी मंगल के राशी में शुक्र बैठे हैं, तो अगें खराबी फल देंगे, अश्टम भाव के स्वामी को कुंड़ी का सबसे खराब या मारकेश माना जाता है, तो यहां पर शुक्र महाराज जो है, वो अपने मारक फल दें है, sorry to say, मैं negative कहा रहा हूँ, लेकिन व्यक्ति को depression, anxiety, societal tendency बनती है, व्यक्ति बिजनस तो करें नहीं सकता, पढ़ाई लिखाई भी मन नहीं लगता है, नौकरी भी करता है, तो उसको उतनी उनती व्यक्ति को नहीं मिलती है, मतलब यह बहुत कठीन दशा होती है, हर जगे जा खराफर मिलते हैं, मिलती तो लेकर्ष्ट के बाद देखने को मिलते हैं, unfortunately, नौ नुमबर के सब, नौ, आठ, साथ, छे, पाथ, शाथ, तीन, दो, एक, अब यहाँ पर न, वैसे तो मंगल की कुंड़ी है, एक नंबर जो है वो लगने स्थान पर है, तो मंगल की कुंड़ी है, लेकिन एक बात ये देखिए, कि पती या पत्नी भाव के मानिक भाग के स्थान पर बैठे हैं, और धन के मानिक भाग के स्थान पर बैठे हैं, तो पती या पत्नी आने के बाद, या यह कह से पटी कि शादी के बाद, इंसान में भाग के बहुत उन्नती करता है, बहुत आगे बढ़ता है और भागी में चुकि धन है तो इंसान धन के द्रश्टिकों से कभी परिशान नहीं होता मतान भुमी गाड़ी वहां बहुत एक सुक्सिधाएं और बिजनस करें अनौपरी करें बहुत आगे विक्ति बढ़ता है हाँ पढ़ाई लिखाई करते हैं वक्ति शुक्र की दशा लगई तो बढ़काओ के इस्तियां बहुत बनती तो पढ़ाई लिखाई के लिए इस्तिती बहुत अच्छी नहीं है परिवान में मत्वे की अर्गुमेंट्स ओं ऐसे इस्तिती बहुत है कोल नहीं बिलान गरती विवा करना पड़ेगा ये जरूर शार्थ है नि तो एक्स्ट्र मेंटल अफेर बने की चांसे भी बनते हैं लेकिन आप नहीं बिलान गरती विवा किया तो मैं कहुंगा कि अभी क्या होएगा तो अभी बहुत अच्छे रिजर्स देंगे अब देखो यहां बना च्टवे भाव के स्वामी शुक्र है लेकिन थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि लगनेश भी अधी शुक्र हो जाएंगे तो फिर उसको च्टवे भाव का स्वामी या मारक नहीं मा लगनेश शुक्रभाग के बहुत बहुत अच्छे देंगे नौकरी वेबसाइट प्रोफिशन में बहुत उन्रति देंगे महनत करवाएंगे कई बार वेक्ति को लगेगा कि मेरे शत्रू पैदा हो रहें कॉंपिटिशन मुझे मेरे सामने बहुत आता है लेकिन कॉंपिट बहुत अच्छे रिस्तितिय बहुत सुंदा रिस्तितिय दस नंबर के साथ में दस के बाद में 11 है 11 है 11 है 11 है 12 12 24 यहां पर क्या होगा देखो यहां पर वें बहुत अच्छी देखने कुमислए नबर का मतलब होता है मित्वुन राशी और पांचवे भाव के सामी नंबर कहां लिखा हुआ पांचवे भाव पर पाछवा भाओ क्या होता है ? बुद्धी का भाओ, संतान का भाओ और शुक्र महाराज कहां चले गया है ? भागी अस्थान पर तो इंसान अपनी बुद्धी जपने भाग के निर्वान कर लेगा शुक्र की दर्शा में बुद्धी decision making को और बहुत शार्ख होने वाला शुकर की तरह सामय, महनत व्यक्ति बहुत करेगा, परिश्र भी होगा, पुरुशार्थी होगा, महनत करने में बहुत विश्वास रखने वाला होगा, महनत से सब प्रेम होगा, कलात्मक होगा इंसान, इंसान की बुद्धी ज सोच रहेगी, बहुत इंसान आगे बनने वाला है, artistic nature का मतलब यह नहीं है कि वह वक्ति गायब होगा, या लेखन में रूची रखता होगा, ऐसी बात नहीं है, सिर्फ हो सकता, ऐसा भी हो, लेकिन कहीं वह एंजिनियर भी हो गहीं, वह डॉक्टर पर तो भी अपनी कलपना शिल्ता उसकी इतनी अच्छी रहेगी, कि कहीं न कहीं वह बहुत अच्छे वातारान का निर्मान कर लेगा, बहुत दूर के सोचने वाला होगा, संतार के पश्चा भी भाग्योदे होगा, यह बार भी निश्चित है, हाँ, कुरली मिलान करके विवाह करना होगा, लेकिन अच्छी रहेगी, विदेश भाव में स्वामी भाग्योदे बहुत बहुत शांदार, बहुत शांदार, बहुत अच्छे फ़र अपने देने होगे हैं, बारा निंबर फाइनल, बारा एक, दो, तीन, चार् पांग, छे, साथ, यहाँ पर क्या होगा, अच्छा रिजल्ट देंगे, खई लोग न यहाँ पर बड़े, बड़े करुश्मिस हो जाते हैं, यह करके लगन के कुल्डी हो जाती हैं, यहाँ पर शुक्री देवता को मारक द्रह मान लेते हैं, मुझे नहीं पता क्यों मारक पड़े इस रिजल्ट मिलेंगे, क्या नेगेटिउ रिजल्ट मिलेगा, तो इसे ग्याँ में भाव का हम छोटी मोटे रोगों का भाव कहते हैं, तो व्यक्ति जो है वह यह शिकायत करता है शुक्र की दशा में कि मेरे रोग, मेरे हल्ध इसुक्री दशा है बढ़ गए है, ये जिल्वर कहता है वेक। भागदोड मेरे बहुत बढ़ गई है, म HEY झी भागदोड को बहुत बहुत कहिता है। मतलब बहुत आगे बढ़ता है इंसान अपनी केरियर में, पढ़ा ही लिखाए कि दृष्टिकों से बहुत ज़्यादा उपलब्दिया हासिल करता है, पारिवारी दृष्टिकों से इंसान को बहुत सुख देखने को मिलते हैं, तो स्वात के ध्यान बस रखना होता है इस इस स्थिति में, अधरवाईस सारी स्थितियां बहुत बहुत बहतर होती है, गर्ग लगन की कॉल्डियों, ऐसे बैठे हो शुक्र और उनकी महादशा चले तो, ठीक है, तो यहां पर उमने चर्चा की है, शुक्र दियुत्ता की नवविनिस्थान पर बैठने की एक नमबर से मुझे बढ़ी है, फिर मिलेंगे आने वाले विडियों और इपिसोर्स में, तब देखे लिए आज के इस वडियों में आपसे विडिया चाहूंगा, जैश्री से तरह